हेलो गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे उस टॉपिक की जो मेरे हिसाब से शायद सबसे ज्यादा मिसअंडरस्टूड टॉपिक है। इसका रीजन ये है कि ये जो टॉपिक है वो एनसीईआरटी में दे रखा है पूरी तरीके से इनकम्प्लीट। तो इस वीडियो में हम DNA replication को पढ़ेंगे और पूरा कंप्लीट DNA replication पढ़ेंगे। हो सकता है इस वीडियो को देखने के बाद में आपको लगे कि ये थोड़ा सा ज्यादा ही लेवल हो गया, बट ट्रस्ट मी, अगर आपको अच्छे सवाल भी इस टॉपिक से आए हुए करने हैं तो इतना लेवल तो टच करके चलना ही पड़ेगा। तो चलो शुरू करते हैं। मेरा नाम है अमित और फटाफट शुरू करते हैं DNA replication पे अपना लेक्चर। यहाँ पे आपको एक सवाल दिख रहा है, इस क्वेश्चन का आपको आंसर अगर आता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं आता तो इस वीडियो के अंत तक आपको आंसर इसका प्रॉपरली आ जाएगा। ये सवाल है neet 2017 का। ओके, बेसिकली ये सवाल ये पूछना चाहता है कि DNA replication के टाइम पे ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स की डायरेक्शन क्या होती है। Okazaki fragments are used to elongate का मतलब है कि डायरेक्शन पूछना चाहता है। अपना आंसर जो है अभी कमेंट सेक्शन में दीजिए और इतने में हम शुरुआत करते हैं DNA replication की। तो DNA replication के बारे में मैं कुछ पॉइंट्स जो है बेसिक बेसिक आपको बता के चलता हूं। जैसे कि DNA का replication एस फेज में होता है और DNA replication एक ऐसी घटना है जो एक सेल साइकिल में सिर्फ एक बार होती है। अगर मैं एक सेल साइकिल की बात करूं ना तो उसमें सिर्फ एक ही बार होगी, जबकि अगर मैं बोलूं कि ट्रांसलेशन या ट्रांसक्रिप्शन तो वो सेल में चलते रहते हैं थ्रू आउट, लेकिन DNA replication सिर्फ एक टाइम पे होगा, एस फेज में होगा। DNA replication जो है वो एक काफी हाई एनर्जी कंजम्पशन वाली प्रोसेस है, क्योंकि DNA एक बहुत बड़ा पॉलीमर है। इसकी वजह से जो DNA है उसका पूरा replication करवाने के लिए काफी सारी एनर्जी जो है वो लगती है। चलिए थोड़ी सी बात करते हैं DNA के कंडेंसेशन पे। उसका रीजन ये है क्योंकि हमें कंडेंसेशन जो है, DNA का जो कंडेंसेशन हो चुका है उससे पहले उसे डीकंडेंस करना पड़ता है। तो मैं अगर कंडेंसेशन के लेवल्स पे बात करूं, लेवल का मतलब है कि DNA कितना कॉइल हो चुका है, हो चुका है। तो एक मेरे को सिंपल DNA मिलेगा, उसके बाद में थोड़ी कॉइलिंग होगी जिसे हम यू क्रोमेटिन बोलते हैं, उसके अलावा थोड़ी एडवांस कॉइलिंग होगी जिसे हेटेरोक्रोमेटिन बोलते हैं, और फाइनली जो है कॉइलिंग होते होते क्रोमोसोम की शक्ल जो है वो DNA ले लेता है। ठीक है, अब आपको यहाँ पे दो पॉइंट ध्यान रखने हैं। पहला, पूरे DNA का एक साथ replication नहीं होता। ऐसा नहीं है कि भाई ये स्टार्टिंग पॉइंट है, यहां से replication शुरू कर देते हैं और एंड तक कर देंगे। ठीक है, ना ही जो पूरा DNA है वो एक टाइम पे पूरा डीकंडेंस होता है। एक्चुअल में होता क्या है, थोड़ा थोड़ा पार्ट डीकंडेंस होता रहता है और वो replication होती रहती है। फिर दूसरे वाले DNA के पार्ट का बारी आती है, फिर वो डीकंडेंस होता है, फिर उसका replication होता है, तो चीजें ऐसे चलती हैं। अब इसके पीछे रीजन ये है कि पूरा जो पॉलीमर का DNA और DNA का जो पॉलीमर है वो लेंथ में इतना बड़ा है कि उसे एक साथ डीकंडेंस नहीं कर सकते और एक साथ पूरे DNA के स्ट्रैंड्स को खोला नहीं जा सकता क्योंकि बहुत ही हाई एनर्जी इसमें रिक्वायर्ड होती है। अगर मैं मान के चलूं चलो कि एक एटीपी मैं एक हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ने के लिए लगा रहा हूं, ठीक है, मतलब एक बेस पेयर के बीच में जो हाइड्रोजन बॉन्ड है उन्हें तोड़ने के लिए लगा रहा हूं, तो डिप्लॉइड कंटेंट के हिसाब से देखें तो 6.6 बिलियन बेस पेयर्स होते हैं।
कितने एटीपी का कंजम्पशन यहाँ पे होगा? 6.6 billion ATPs. This is insane amount of energy. तो इस वजह से क्या है, DNA पूरा कभी कभी भी रेप्लिकेट एक साथ नहीं होता। तो एक्चुअल में होता क्या है कि मान लीजिए ये DNA का एक सीक्वेंस है, कंप्लीट DNA, इसमें क्या होते हैं, छोटे-छोटे सेगमेंट्स होते हैं। ये एक सेगमेंट हो गया, इसके बाद में ये एक सेगमेंट हो गया, ये एक सेगमेंट हो गया, ये एक सेगमेंट हो गया। अब ये जो पूरा एक सेगमेंट है इसका एक बारी में replication होगा, इस पूरे एक सेगमेंट का एक बारी में replication होगा, और इस सेगमेंट को हम क्या बोलेंगे, रेप्लिकॉन। उसके बाद में इस सेगमेंट का replication होगा, उसके बाद में इस सेगमेंट का replication होता है। ठीक है, हम जो रेप्लिकेशन फॉर्क पढ़ते हैं वो एक्चुअल में रेप्लिकॉन में पढ़ते हैं। तो रेप्लिकॉन वो DNA का हिस्सा है जहां जिस यूनिट, वो यूनिट है जहां पर क्या होता है, DNA का एक्चुअल में replication हो रहा होता है एक टाइम पे। सारे के सारे रेप्लिकॉन्स में एक ही समय पे replication नहीं चलता, ये बारी बारी होता है। पहले इसका नंबर आएगा, उसके बाद में इसका, फिर इसका, तो ऐसे जो है ये साइकिल चलती है DNA replication की। अगर मैं रेप्लिकॉन को यहां पे बनाऊं तो मैं मान लीजिए कि यहां पे एक रेप्लिकॉन को बना लेता हूं। अगर मैं इस रेप्लिकॉन को पढ़ना चाहूं तो यहां पे मेरे को दो पॉइंट पढ़ने जरूरी हैं। पहला, इस रेप्लिकॉन के बीच में, ध्यान रखना, बीच में ओरिजिन ऑफ replication होगा, यानी एक वो पॉइंट जहां से replication की शुरुआत होती है, और एंड पॉइंट पे, यानी यहां पे और यहां पे, यानी यहां पे और यहां पे वो पॉइंट होगा जिसे हम टर्मिनस बोलते हैं, जहां पर replication का इस सेगमेंट के लिए एंडिंग होगी और फिर जो है दूसरे रेप्लिकॉन की बारी आएगी। तो ओरिजिन ऑफ replication पॉइंट जो होता है वो रेप्लिकॉन के बीच में होता है, ना कि शुरुआत वाले या दूसरी तरफ वाले हिस्से पे। Replication, ओरिजिन ऑफ replication से एक्चुअल में क्या चीज देखने को मिलती है हमें कि यहां से DNA की अनवाइंडिंग होती है। तो ये है कुछ ऐसा नजर आता है, यहां पे ओरिजिन ऑफ replication था और यहां से जो है अनवाइंडिंग हुई। अब इस अनवाइंडिंग को करवाने के लिए, अच्छा बेसिकली अनवाइंडिंग हुई कैसे होगी, यहां पे कुछ बेस पेयर होंगे, यहां पे एक बेस पेयर होगा, यहां पे एक बेस पेयर होगा, इनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड होगा, इनको तोड़ दिया गया और इस हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ने का काम या फिर इस DNA के जो रेप्लिकॉन है इसे अनवाइंड करने का, दोनों स्ट्रैंड को अनवाइंड करने का काम एक एंजाइम करता है जिसका नाम है हेलिकेज। कुछ लोग इसे अनवाइंडेज भी बुलाते हैं, दोनों ही नाम जो है वो एक ही चीज को बताते हैं। अब अगर मैं बात करूं कि इसकी जो है ओपनिंग ये थोड़े थोड़े सेगमेंट्स पे होती है, कंप्लीटली नहीं है कि एकदम से ही हमने सारे हाइड्रोजन बॉन्ड तोड़ दिए जितने भी एक रेप्लिकॉन में है, ऐसा नहीं होता। ये भी क्या है, एक हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ने के लिए एनर्जी चाहिए होती है, तो ये भी क्या है, एक नंबर ऑफ बेस पेयर के हाइड्रोजन ही टूटते हैं। अब यहां पे बेस पेयर्स हैं जो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं, यानी अगर यहाँ पे है एडेनाइन तो यहाँ पे आपको मिलेगा थाइमिन, यहाँ पे है साइटोसिन तो यहाँ पे मिलेगा ग्वानिन, यहाँ पे मान लो ग्वानिन है तो यहाँ पे साइटोसिन। अब मैंने एक बार के लिए बॉन्ड तोड़ दिया, अब एक चांस ये भी तो हो सकता है ना कि ये दोबारा से हाइड्रोजन बॉन्ड बना ले, ये भी पॉसिबल है। ये चीज ना हो, ये दोबारा से हाइड्रोजन बॉन्ड ना बनाए, इसके लिए एक और प्रोटीन यहाँ पे लगता है, एंजाइम, जिसे मैं रेड डॉट से यहाँ रिप्रेजेंट कर रहा हूं, इसे हम बोलते हैं एस एस बी प्रोटीन। इसे बोला जाता है सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन। ये बेसिकली मेक श्योर करता है कि दोनों जो स्ट्रैंड अलग हुई हैं वो दोबारा से जाकर एक दूसरे से अटैच ना हो जाएं। ओके, अगर अब आपने कभी किसी रोप को, मतलब एक कॉइल्ड रोप है, उसके दोनों थ्रेड्स को ऐसे बीच में से दोनों तरफ ऐसे करने की कोशिश की है, तो आपने एक चीज नोटिस की होगी कि इस वाले हिस्से में और इस वाले हिस्से में टेंशन क्रिएट हो जाती है। इस चीज को बोला जाता है सुपर कॉइलिंग। इस कंसेप्ट को यहां पे हम बोलेंगे सुपर कॉइलिंग। ताकि ये सुपर कॉइलिंग ना हो और पूरा जो DNA का स्ट्रैंड है वो स्टेबल रहे, इसके लिए एक और यहां पे हम, मतलब सेल के अंदर एक एंजाइम होता है, उसका नाम है टोपो आइसोमरेज। तो टोपो आइसोमरेज क्या करता है, नेगेटिव सुपर कॉइलिंग को डिक्रीज करता है। आई होप आपको सुपर कॉइलिंग समझ में आ गया होगा। अगर हम किसी थ्रेड को ऐसे है और इसे इस तरफ से खींचते हैं, इसे इस तरफ से खींचते हैं, तो ये जो है यहाँ पे इस वाले हिस्से में और इस वाले हिस्से में टेंशन क्रिएट हो जाता है, ये एक दूसरे के बहुत पास आ जाते हैं, इसे बोलते हैं सुपर कॉइलिंग। ये ना हो इसके लिए है टोपोआइसोमरेज। अब जब हम Replication के फॉर्क की बात करते हैं तो हम एक्चुअल में एक ही साइड का, या तो हम ये वाला हिस्सा देखते हैं या फिर हम ये वाला हिस्सा देखते हैं। चलिए मैं जो है वो इस हिस्से को देखूंगा और मैं यहाँ पे Replication फॉर्क फिर से बना रहा हूं। ये मान लेते हैं कि 5 प्राइम है और ये मान लेते हैं कि 3 प्राइम है। अब DNA का Replication अब शुरू होने वाला है। यहाँ पे जो एडिशनल प्रोटीन वगैरह हैं वो हेल्प कर रहे हैं प्रॉपर DNA replication की प्रोसेस हो जाए अच्छे से। अब यहाँ पे मेन हीरो है DNA पॉलीमरेज। एक्चुअल में ये वो एंजाइम है जो कि न्यूक्लियोटाइड को अरेंज करता है पॉलीन्यूक्लियोटाइड की चेन में। DNA पॉलीमरेज की दो खासियत हैं। पहला कि DNA पॉलीमरेज 5 प्राइम से 3 प्राइम की डायरेक्शन में ही क्या करता है, न्यूक्लियोटाइड को जोड़ सकता है। मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर मैं एक न्यूक्लियोटाइड की ऐसे चेन देखूं, यहां पे अगर 5 प्राइम वाला एक न्यूक्लियोटाइड है जिसका 5 प्राइम एंड इस तरफ है, तो DNA पॉलीमरेज सिर्फ यहां पे जो है आगे आने वाले nucleotides को जोड़ सकेगा। तो ये जो चेन है वो इस डायरेक्शन में बढ़ रही है। तो डायरेक्शन ऑफ DNA पॉलीमरेज जो है वो इस तरीके से है कि भाई 3 प्राइम वाला जो न्यूक्लियोटाइड है ना, अगला जो न्यूक्लियोटाइड जुड़ेगा आकर वो ये इसी पॉइंट पे जुड़ सकता है, यहां पे नहीं जुड़ सकता। तो डायरेक्शन जो है वो सिंपल है, 5 प्राइम से 3 प्राइम। इसके अलावा एक और बड़ी प्रॉपर्टी इस DNA पॉलीमरेज की ये है कि ये कभी भी शुरुआत नहीं कर सकता, यानी स्टार्ट नहीं कर सकता ये अपने आप DNA की Replication को। इसे चाहिए होता है आरएनए का प्राइमर।
अब ये प्राइमर क्या चीज है बच्चे, ध्यान रखना, जो ओरिजिन ऑफ Replication होता है वहां पर DNA पॉलीमरेज आकर ऐसा नहीं है कि सीधे न्यूक्लियोटाइड को अरेंज करना शुरू कर देता है, ठीक है। मान लो ये टेम्पलेट हम लेते हैं, 5 प्राइम की टेम्पलेट है, इसके सामने जो एंड बनेगा वो 3 प्राइम बनेगा, राइट। डायरेक्शन होगी 5 प्राइम से थ्री, थ्री प्राइम। तो एक्चुअल में होगा ये कि पहले यहां पर एक प्राइमर बनेगा, ये जो प्राइमर बनेगा ये आरएनए का बनता है, और इस आरएनए के प्राइमर को बनाने के लिए एंजाइम जो चाहिए होता है वो है प्राइमेज। फिर से रिपीट करता हूं मैं, मान लो एक अलग तरीके से समझाने की कोशिश करता हूं। यहां पे है एडेनाइन, यहां पे है साइटोसिन, यहां पे है थाइमिन और यहां पे है गुआनिन, और DNA की Replication की प्रोसेस जो है वो शुरू होने वाली है। तो यहां पे प्राइमेज आएगा, सबसे पहले एडेनाइन के सामने आना चाहिए थाइमिन, DNA में थाइमिन आता है, लेकिन ये आरएनए का प्राइमर है, यानी आरएनए का एक छोटा सा टुकड़ा है, इस वजह से यहां पे आएगा यूरेसिल। साइटोसिन के सामने गुआनिन, थाइमिन के सामने एडेनाइन, गुआनिन के सामने, गुआनिन के सामने साइटोसिन, एंड फाइनली जो है एक टुकड़ा बनके तैयार है। तो ये जो है 5 प्राइम यहां पे है और ये प्राइमर का 3 प्राइम एंड है। अब यहां पे DNA पॉलीमरेज इसे देखकर हो जाता है खुश, यहां पे आता है DNA पॉलीमरेज, और क्योंकि ये 3 प्राइम एंड है तो अब इस पे फटाफट वो न्यूक्लियोटाइड जो है कॉम्प्लीमेंट्रिटी के हिसाब से जोड़ता रहता है। तो आगे की तरफ ये जो चेन है ये बढ़ती जाएगी। अब आगे ये चेन जो है ऐसे बढ़ती जाएगी न्यूक्लियोटाइड के हिसाब से, ठीक है। जिस टेम्पलेट के हिस-, मतलब जिस स्ट्रैंड के हिसाब से ये न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस अरेंज हो रहा है हम उसे बोलते हैं टेम्पलेट। टेम्पलेट का सीधा सा अर्थ ये है जिसके ऊपर बेसिकली काम हो रहा है, ठीक है। अगर मैं दूसरे टेम्पलेट की बात करूं तो आरएनए प्राइमर जो बनेगा वो यहां पे बनेगा, ये 5 प्राइम होगा, ये आरएनए प्राइम का प्राइमर का 3 प्राइम एंड होगा। DNA पॉलीमरेज यहां पे आएगा और न्यूक्लियोटाइड को अरेंज करना शुरू कर देगा कॉम्प्लीमेंट्री के हिसाब से, ठीक है। और ये जो है जितनी ये Replication फॉर्क खुली हुई है उतने तक यहां तक पहुंच जाएगा। अब आगे फिर से Replication फॉर्क जो है वो आगे की तरफ खुलेगी और ज्यादा, और ये जो कहानी है आगे बढ़ेगी। तो चलिए मैं इसी डायग्राम में इसी Replication फॉर्क को खोलने का काम करता हूं। अब मान लेते हैं कि ये Replication फॉर्क ऐसे इतनी खुल चुकी है। अब मेरी बात ध्यान से समझना, जो ये टेम्पलेट है इसके ऊपर जो यहाँ पे काम चल रहा है इसके अंदर आपको एक चीज देखने को मिलेगी कि ये 3 प्राइम एंड है न्यूक्लियोटाइड का। तो यहाँ पे DNA पॉलीमरेज क्या है, फिर से दोबारा दोबारा न्यूक्लियोटाइड अरेंज कर सकता है सीधे सीधे। लेकिन अगर आप दूसरी वाली ये वाली टेम्पलेट देखेंगे तो यहाँ पे एक चीज नोटिस करना कि यहां वाला जो है ये 5 प्राइम एंड है, और आपको पता है कि DNA जो पॉलीमरेज है वो 5 प्राइम एंड पे न्यूक्लियोटाइड नहीं जोड़ सकता, तो इसे जो है फिर से प्राइमर की जरूरत पड़ेगी। तो अब की बार जो प्राइमर है वो यहां पे लगेगा, यहां पे 5 प्राइम एंड आएगा, यहां पे 3 प्राइम एंड आएगा, और DNA पॉलीमरेज यहां पे लगेगा और अब की बार फिर से आगे न्यूक्लियोटाइड का को जोड़ने का काम करता रहेगा।
दोनों स्ट्रैंड में डिफरेंस समझिए। यहां पे एक ही बार आरएनए प्राइमर की जरूरत पड़ रही है, आरएनए प्राइमर की जो जरूरत है वो सिर्फ एक ही बार पड़ रही है, लेकिन इस केस में बार बार आरएनए प्राइमर की जरूरत पड़ेगी और बार बार आरएनए प्राइमर की जब जरूरत पड़ेगी ये आगे से और ज्यादा खुलेगा। तो इस वजह से ये वाली जो स्ट्रैंड आपको यहां पे दिख रही है, ये वाली जो स्ट्रैंड है, इसकी स्पीड जो है ज्यादा हो जाती है और इसकी स्पीड जो है वो स्लो रहती है। और जो ओवरऑल प्रोडक्शन हो रहा है स्ट्रैंड का, इसमें ये काफी हद तक स्पीड की वजह से ज्यादा होता है, इसीलिए हम इसे बोलते हैं लीडिंग स्ट्रैंड, यानी ये लीड कर रहा है। ठीक है, कोई रेस में आगे होता है तो इसका मतलब क्या है कि वो लीड कर रहा है। और टाइम की वजह से ये ज्यादा टाइम लगेगा क्योंकि बार बार आरएनए प्राइमर प्राइमेज आएगा, फिर वो आरएनए प्राइमर बनाएगा, फिर वहां पे डीएनए पॉलीमरेज आएगा, फिर वो आगे जो है न्यूक्लियोटाइड लगाना शुरू करेगा। एक तो डीएनए पॉलीमरेज के नखरे ही बहुत सारे हैं। तो ये वाली जो स्ट्रैंड यहाँ पे बन रही है ना, ये क्या बनेगी, लेट बनेगी, और इसे हम बोलेंगे लैगिंग स्ट्रैंड, राइट। थोड़े टाइम के बाद में जब पूरा रेप्लिकॉन जो है वो रेप्लिकेट हो जाएगा, पूरा रेप्लिकॉन जो है उसके अंदर डीएनए का रेप्लिकेशन हो जाएगा, उसके बाद में आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा कि मान लो ये पूरा रेप्लिकॉन जो है यहाँ पे रेप्लिकेट हो चुका है, तो एक सेगमेंट यहाँ पे बना, इसके बाद में आरएनए प्राइमर, फिर एक सेगमेंट बना, फिर आरएनए प्राइमर, फिर एक सेगमेंट बना, फिर RNA primer, sorry RNA primer red से आरएनए प्राइमर। और इस तरफ अगर आप देखेंगे तो एक आरएनए प्राइमर और बाकी जो है स्ट्रैंड, ठीक है, ये है फाइव प्राइम और ये है थ्री प्राइम वाली स्ट्रैंड, ओरिजिनल जो स्ट्रैंड है। अब थोड़े टाइम के बाद में क्या होता है कि ये जो प्राइमर यहां पे हैं ये हट जाते हैं, प्राइमर जो है यहां पे हट जाते हैं, ये वाला भी जो है हट जाता है, क्योंकि डीएनए के स्ट्रक्चर में आरएनए का टुकड़ा नहीं जुड़ सकते, डीएनए का ही स्ट्रक्चर, डीएनए का ही nucleotides जो है हम यूज कर सकते हैं इस वजह से। तो यहाँ पे क्या होता है, वैसे अगर मैं पोलैरिटी बताना चाहूँ तो यहाँ पे फाइव प्राइम ये साइड है, थ्री प्राइम ये है, यहाँ पे फाइव प्राइम ये है, थ्री प्राइम ये है। अब ये तो पूरा है कंप्लीट, एक रेप्लिकॉन की बात कर रहा हूं मैं, और ये जो है छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स हैं, ये जो फ्रेगमेंट्स बन चुके हैं ना, इन्हें बोला जाता है ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स, राइट। ये एक फ्रेगमेंट है, इसे क्या बोल रहे हैं हम, ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स। अब मेरी बात ध्यान से समझना और कुछ चीजें जो है आपको क्लियर होनी चाहिए, जैसे कि इस फ्रेगमेंट का यहाँ पे फाइव प्राइम है, यहाँ पे थ्री प्राइम है। अब डीएनए पॉलीमरेज जो है वो यहाँ पे लगता है और इसे आगे की तरफ एक्सटेंड करता है। सर ये क्या बता रहे हो, जो बता रहा हूं बिल्कुल सही है। डीएनए पॉलीमरेज यहाँ पे लगता है और इसे आगे की तरफ एक्सटेंड करता है। सेम डीएनए पॉलीमरेज, क्योंकि ये थ्री प्राइम एंड है ना, ये फाइव प्राइम एंड है, आगे की तरफ इसे एक्सटेंड करता है क्योंकि बीच का गैप नहीं रहना चाहिए। और ये जो दोनों के आखिरी आखिरी मतलब ये वाला न्यूक्लियोटाइड और ये वाला जो न्यूक्लियोटाइड है, इसे आपस में जोड़ने का काम और इसे आपस में जोड़ने का काम जो है वो DNA लाइगेज करता है। तो ऐसा बिल्कुल भी मत समझना कि ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स के बीच में जो स्पेस है उसे भरने का काम DNA लाइगेज करता है। नहीं, DNA लाइगेज सिर्फ दो न्यूक्लियोटाइड को जोड़ने का काम करता है। जो गैप के अंदर nucleotides का गैप आया है आरएनए प्राइमर के हटने की वजह से, उसे भरने का काम DNA पॉलीमरेज ही करता है। इस तरफ भी ऐसा ही होता है। दूसरी साइड का जो रेप्लिकॉन होगा, मतलब हमने एक साइड की फॉर्क पढ़ी है ना, दूसरी साइड की फॉर्क जो होगी वहां से अगर मैं देखूं तो यहां पे थ्री प्राइम एंड होगा, तो ये थ्री प्राइम एंड पे आगे की तरफ ऐसे बढ़ा देगा। इमेजिन करो दूसरी तरफ की हम एक रेप्लिकॉन फॉर्क पढ़ते हैं ना, तो इस तरफ से अगर मैं देखूं तो यहां पे ऐसे आ रहा होगा, राइट। तो जब ये दोनों स्ट्रैंड अब ऐसे मिलकर कंप्लीट हो जाती हैं तो ये बाहर की तरफ आ जाती हैं, और जितनी भी स्ट्रैंड दूसरे रेप्लिकॉन्स में बनेगी वैसे वैसे आगे की तरफ ये मूव होता रहता है, और बाहर आकर ये आपस में क्या बना लेती हैं, कॉम्प्लीमेंट्री base-pairing बना लेती हैं, और नया जो है DNA हमारे पास आ गया है, यानी ये जो daughter DNA है अब हमारे पास आ गया है। तो ये जो है Overall क्या है, प्रोसेस है DNA की replication की। ओके, अब सवाल को देखते हैं जरा ध्यान से जो neet में आया हुआ था। यहाँ पे जरा दिमाग लगाकर एक बात सोचना, ये पूछ रहा है कि ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स जो है वो कौन सी डायरेक्शन में इलोंगेट कर रहा है। तो एक बात तो आपको देखना को मिलेगी कि ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स जो है वो लैगिंग स्ट्रैंड, लैगिंग वाली जो स्ट्रैंड बन रही है ना उसमें ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स होते हैं, ठीक है। तो lagging strand, lagging strand, right, बाकी दोनों गलत। इन दोनों में से हमें देखना है टुवर्ड्स द replication fork या away from the replication fork. अब जरा ध्यान से दिमाग लगाना बच्चे, replication फोर्क जो है वो ये है, और जो लैगिंग स्ट्रैंड बन रही है वो फाइव से चलती है आगे की तरफ, थ्री प्राइम की तरफ चलती है, तो ये अवे फ्रॉम replication फोर्क है। तो इस हिसाब से इसका आंसर जो है वो बनेगा अवे फ्रॉम, यानी थर्ड ऑप्शन। जिनका आंसर थर्ड था, कॉन्ग्रेचुलेशंस। तो यहाँ पे खत्म होता है DNA replication का topic. Thank you so much, आपने ये वीडियो देखी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारे चैनल पे ऐसी बहुत सारी वीडियोस आने वाली हैं।